Hello friend, welcome to my channel. आज देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोग को ये टू कलर का बहुत ही प्यारा डिजाइन बनाना बताऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने ब्लैक और बेबी पिंक कलर में बनाया है। आप दो कलर कोई सा भी ले सकते हैं जिसका कलर कॉम्बिनेशन अच्छा हो। तो फ्रेंड्स देखिए, इसको मैंने दो कलर में बनाया, तो आप लोग भी दो कलर में बनाइए। और इसके लिए देखिए फ्रेंड्स, पहले मैंने यहाँ पे बॉर्डर बनाया हुआ है आठ सिलाइयों का, उसके बाद मैंने ये डिज़ाइन डाला हुआ है। तो चलिए डिज़ाइन को स्टार्ट करते हैं। इस डिज़ाइन को आप फ्रेंड्स किसी भी पैटर्न पर डाल सकते हैं, कार्डिगन या कहीं पे भी, बहुत ही प्यारा लगता है फ्रेंड्स। इसको पूरे या तो आस्तीन पे आप डालें या बॉर्डर के ही रूप में डालें तो बहुत ही प्यारा लगता है बनने के बाद। तो चलिए फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे मैंने इसकी बॉर्डर बना ली है, ब्लैक कलर अटैच किया हुआ है। तो चलिए पहले मैंने इसको ब्लैक कलर से हम यहाँ पे तीन फंदे बुनते हैं, वन टू एंड थ्री। देखिए यहाँ पे थ्री फंदे हमने निट किया ब्लैक कलर से। अब हमने क्या करना है, एक फंदे को स्लिप करना है। Then हमने थ्री फंदे को देखिए, ये देखिए हमने ये देखिए एक स्लिप किया, फिर ब्लैक कलर से हम तीन फंदे बुनेंगे, फिर हमने पिंक कलर का एक स्लिप कर लेंगे, फिर ब्लैक कलर से हम एक बुनेंगे और एक यहाँ पे स्लिप करेंगे। आप दो कलर कोई सा भी ले सकते हैं। ये बच्चों के स्वेटर पे या अपने लिए खुद आप कार्डिगन बना रहे हैं, कैप पे बहुत ही प्यारा लगता है बनने के बाद, और बहुत इजी भी है ये डिज़ाइन। तो आप लोग ज़रूर इसको बनाएं। देखिए यहाँ पे मैं ऐसे ही हमने पूरी रो को आप निट करके कंप्लीट कर लें। तीन बुनना है हमने, एक स्लिप करना है, यानी हमने तीन फंदे को बुनना है और एक फंदे को ऐसे ही उतार लेना है। तो हमारा यहाँ पे बेस कलर जो है वो पिंक कलर का है। आप कोई भी कलर ले सकते हैं, ब्लैक, वाइट, रेड, वाइट, कोई भी कलर आप यहाँ पे दो कलर ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स ऐसे ही हमने सारे बुनकर कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने ये कंप्लीट कर लिया फ्रंट साइड से। बैक साइड हमने क्या करना है, देखिए पिंक वाले को हमने सेम एज ऐसे उतार लेना है। फिर फंदे को आगे की साइड करेंगे, सॉरी पीछे की साइड, और ये फंदे को हमने सीधा सीधा तीन फंदे को हमने सीधा सीधा बुन लेना है। फिर हमने फंदे को अपनी साइड किया, पिंक वाला उतारा और ये ब्लैक वाले को हमने ऐसे ही बुन लेना है। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारी डिज़ाइन है ये और बहुत इजी है, आप लोग ज़रूर ट्राई करें। ये बिगनर्स भी बना सकती हैं, जैसे जो ज़्यादा निटिंग नहीं करती हैं फ्रेंड्स, क्योंकि इस फंदे में कहीं भी हम लोग को इंक्रीज़ एंड डिक्रीज़ यानी घटाना बढ़ाना नहीं है। ओनली निटिंग, बस निटिंग ही करनी है इसमें, सिर्फ उल्टे सीधे की हमें निट करनी है बस, और कुछ भी ना घटाना है ना बढ़ाना है। और इस डिज़ाइन में फ्रेंड्स कोई इशू भी नहीं होता है हमें फंदे का, आप जितना भी अपने पैटर्न पर फंदे डालना चाहते हैं रख सकते हैं। देखिए हमने फिर ये तीनों फंदे को ऐसे ही बुन लेना है और पिंक वाले को हमने जो बेस कलर हमारा है वो पिंक कलर का है, उसको हमने एक एक फंदे स्लिप किया है। फिर और उसी स्लिप वाले जो हमने फंदे बुने हैं फ्रंट साइड से, उसको हम बैक साइड से भी बुनेंगे। देखिए, और जो हम उतारे हैं यानी स्लिप किया है हमने जो फंदा, उसको हमने स्लिप करना है। ऐसे ही हमने सारे रो को बुनकर कंप्लीट कर लेना है। देखिए हम कंप्लीट ही कर चुके हैं फ्रेंड्स। लास्ट हमारे यहाँ पे थ्री फंदे हैं ब्लैक, उसको भी हमने बुनकर ये कंप्लीट कर लिया है।
अब देखिए फ्रेंड्स, अब तो हमने अभी इससे पहले ब्लैक वाले से हमारी ये डिज़ाइन बनी है, अब हमने पिंक वाले से, तो पिंक वाले से हमने क्या करनी है, ये देखिए हमारी ये रो बन गई है, ये ब्लैक वाली। अब हमारा ये पिंक वाला बनेगा। तो चलिए देखते हैं कैसे बनेगा ये। अब हम पिंक कलर से स्टार्ट करते हैं। ऐसे ही हमारी दो सिलाई ब्लैक से जाएगी उल्टे सीधे की, और एक सिलाई दो सिलाई पिंक से। तो एक हम फंदे पिंक बुनेंगे, एक हम यहाँ पे ब्लैक स्लिप करेंगे। फिर हमने देखिए फ्रेंड्स इतना केयर करना होगा, ये जो हमारा पिंक कलर का बीच का फंदा है ये तीनों हमारी निट होगी, और जो ये देखिए ब्लैक कलर का ये है ये फंदा, तो ये बीच का अब हमारा स्लिप होगा। अब देखिए दो तीन, तीन फंदे हमारे यहाँ पे पिंक हो गए, और ये देखिए हमारे दो ब्लैक बचे हैं, तो ब्लैक का एक ये हमारा बीच का ये ऐसे स्लिप हो जाएगा। फिर देखिए पिंक बीच में है और बगल बगल का ब्लैक, तो ये तीन फंदे हमारे बुने जाएंगे। नॉर्मल सा है आपका, आपको ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं है। बस स्टार्टिंग में आपने थ्री फंदे से बनाने हैं, थ्री जो कलर ऐड करेंगे सेकंड, और सेकंड टाइम आपने ये करना है कि एक कर लेना है वो जो बेस कलर होगा, उसके बाद वो सेकंड कलर, जैसे मैंने यहाँ पे ब्लैक से ये स्लिप कर लिया, उसके बाद तीन ये तीन ये, ऐसे ही होगा, क्योंकि एक बार तीन का फंदे उस कलर से बनेंगे, एक बार तीन फंदे बेस कलर से बनेंगे। और कोई ज़्यादा यहाँ पे ध्यान लगाने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, बस आप स्टार्टिंग में, उसके बाद हमारी ये डिज़ाइन अपने आप बनती हुई जाएगी। ये देखिए ये तीनों हमारे बुने जाएंगे, तीन फंदे हम बुन रहे हैं, एक फंदे हम स्लिप कर रहे हैं। अब हमारा ब्लैक वाला एक फंदा उतार रहे हैं। इसके पहले हम पिंक कलर से पिंक पिंक कलर वाला उतार रहे थे, ब्लैक कलर से बुन रहे थे। अब हम ऐसे हमने सारे रो बुनकर कंप्लीट कर लेने हैं। अब देखिए फ्रेंड्स हम बैक साइड आ गए हैं, तो यहाँ पे मैंने ये फंदे बुन लिए हैं। यहाँ पे भी ऐसे ही करना है फ्रेंड्स, जो हमने फंदे बुने हैं उसको बुनना है और जो स्लिप किया उसको स्लिप करना है। सीधा सीधा हमने इस साइड भी बुनना है, आगे की साइड से भी हमने सीधी सीधी निटिंग की है और इस साइड भी हमने सीधी सीधी ही निटिंग करनी है। देखिए ब्लैक कलर को हम ऐसे स्लिप कर लेते हैं और फंदे को पीछे के साइड ले जाके सारे फंदे, तीन फंदे को हम निट कर लेंगे, फिर इसको स्लिप कर लेंगे। बहुत इजी डिज़ाइन है फ्रेंड्स, दिखने में थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगता है कि कैसे बनेगा, बट आप जब बनाओगे तो आपको खुद। और ऐसे ही मैंने इसके पहले एक डिज़ाइन बताई थी तो वो भी सेम ऐसे ही डिज़ाइन था, बट इसमें जो दोनों साइड से दोनों साइड से सीधी सीधी नीटिंग हो रही है, उसमें मैंने जो बताया था डिज़ाइन सेम डिज़ाइन यही थी फ्रेंड्स, बस उसमें बै, बैक साइड से उल्टा और फ्रंट साइड से सीधा, मतलब उस पर उल्टे सीधे की डिज़ाइन थी। और इसमें तो ऐसे दोनों साइड से उल्टी उल्टी है, सॉरी सीधी सीधी है। ये देखिए ऐसी हमने पूरी रो बुनकर कंप्लीट कर ली है। जो हमने फ्रंट साइड से फंदे बुने रहेंगे वही हमने बैक साइड में भी फंदे बुनने हैं। बस एक चीज़ का केयर करना है, ऊन को आपने आगे पीछे करके बुनना है और उतारना है। देखिए अपने साइड ऊन करके तब हम ब्लैक फंदा एक फंदा उतार लेंगे, फिर पीछे की साइड ले जाके तीन फंदे हमने सीधे सीधे बुनने हैं। देखिए ऐसे, ये देखिए ये हमारी देखिए फ्रेंड्स कंप्लीट हो गया है। देखिए हमारी डिज़ाइन बनना ये शुरू हो गया है। कितनी इजी डिजाइन फ्रेंड्स। अब आपने क्या करना है, then हमने ये ब्लैक कलर से यहाँ पे थ्री फंदे जो हमने स्टार्टिंग में किया था, इसके पहले वाला ब्लैक जब हमने शुरू से डिज़ाइन डाला था, तो अब हमने ये ब्लैक कलर से देखिए तीन फंदे और एक हमारा ये पिंक, देखिए अब ये बीच वाला पिंक स्लिप होगा, फिर हमारा ये तीन ब्लैक हो जाएगा और एक यहाँ से ये स्लिप हो जाएगा।
हेलो।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे ब्लैक वाले से भी बुन लिया है। अब बैक साइड हमने वही प्रोसेस करना है जो अभी हमने आपको बताया है। तो फ्रेंड्स ये डिज़ाइन बहुत ही इजी है, आप इसको कार्डिगन में फुल बनाएंगे तो बहुत प्यारा लगेगा, क्योंकि ये डिज़ाइन जो होती है फ्रेंड्स काफ़ी गफ होती है और सर्दियों में काफ़ी वार्म रहेगा। तो हम सर्दियों में, अभी तो गर्मियां हैं तो ऐसा लगता है कि कोई भी डिज़ाइन, बट सर्दियों में ये होता है कि हम ऐसा डिज़ाइन बनाएं ताकि वो बहुत गफ रहे और वार्म करे, मतलब गर्म रखे। तो अगर हम ऐसे मतलब देखिए फ्रेंड्स, अगर हम आस्तीन पे ये डिज़ाइन डालेंगे बहुत ही प्यारा लगेगा। मतलब फुल कार्डिगन में ये डिज़ाइन डाल के आप बनाएंगे, कोई भी दो कलर ले, क्योंकि मैं मुझे बहुत अच्छा लगता है पिंक और ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन, तो इसलिए मैंने इस पर ये डिज़ाइन डाली है फ्रेंड। और सर्दियों में आप ये डिज़ाइन का कुछ भी बनाएंगे तो काफ़ी ये गफ रहेगा और बहुत ही गर्म करेगा फ्रेंड्स। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करें ये बेबी कैप पे, जैसे बेबी कैप पे और शूज़ पे। फिर उसके लिए अगर आप फ्रॉक या स्वेटर बना रहे हैं तो फ्रेंड्स ये पूरी डिज़ाइन आप डाल के पूरा सेट बनाएंगे, बहुत ही प्यारा लगेगा ये, क्योंकि ये बेबी पिंक कलर का भी वूल है और इसमें ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन भी काफ़ी बेटर है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। देखिए फ्रेंड्स, तो आज की डिज़ाइन आप लोग को कैसी लगी फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक Share करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, और नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe भी कर लीजिए। Thanks for watching.